तो फाइनली गाइस bgmi वापस आ चुका है एंड इसके अंदर भाई nusa map को ऐड भी कर दिया गया है। और आज के वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ भाई nusa map की कुछ गाइड देने वाला हूँ, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूँ जो कि आपको जानना बहुत बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो यार देखो वीडियो जब तक स्टार्ट हुए मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि भाई इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे जो भी हो वो सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दो ताकि उनको भी पता चल जाए। एंड इस वीडियो का पूरा क्रेडिट जाता है हमारे @indakhil भाई को, तो उनके चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर चेकआउट कर लेना। तो बात करें nusa map की तो ये bgmi का सबसे छोटा मैप होने वाला है। एंड बात करें इस गेम के अंदर भाई हॉट ड्रॉप कौन सा है, जैसे इरांगल में होता है पोचेंकी वगैरह है ना, तो यहाँ पर हॉट ड्रॉप क्या है, तो भाई यहाँ पर एक साइंस सेंटर करके आपको एक प्लेस देखने को मिल जाएगी, ठीक है, वो होने वाली है nusa map की हॉट ड्रॉप। एंड ये मैप के अंदर भी आपको रिकॉल देखने को मिलता है, लेकिन भाई स्टार्टिंग के दो मिनट ही ये काम करता है, ठीक है। अगर आप उतरोगे दो मिनट के अंदर मरोगे ना तो आपको यहाँ पर कोई रिकॉल विकॉल सेंटर नहीं मिलेगा, तो आप डायरेक्ट ऑटोमेटिक रिकॉल हो जाओगे, ठीक है। इसका कोई कार्ड वगैरह नहीं लगता है यहाँ पर। जैसे ही आप मरोगे भाई यहाँ पर पांच सेकंड के अंदर आप हेलीकॉप्टर में जाओगे तो वहां से भाई कूद कर जहां चाहे वहां आप जा सकते हो, लेकिन हाँ स्टार्टिंग के दो मिनट के अंदर मरोगे तो ही आप रिकॉल हो पाओगे। एंड आपको पता होगा भाई nusa map की सब में बढ़िया चीज यहाँ पर एक टैक्टिकल क्रॉसबो करके ऐड कर दी गई है, ठीक है। एंड इसके अंदर भाई दो टाइप के तीर लगते हैं, एक तो नॉर्मल लगती है, एक तो भाई यहाँ पर फायर वाली लगती है। अब इसके अंदर जो नॉर्मल वाली है ना भाई वो 300 से 400 मीटर तक की रेंज पर भाई तुम उसको शूट कर सकते हो। हाँ भाई यहाँ पर बुलेट ड्रॉप वगैरह नहीं होगी। एंड जो फायर की होती है ना भाई उससे तुम्हें ना यहाँ पर nusa map के अंदर कुछ हट्स होते हैं तो उनको आप जला सकते हो। जैसे उनके ऊपर फायर करोगे ना वहां पर धीरे धीरे करके भाई आग लग जाएगी एंड दस सेकंड के अंदर भाई ये पूरी झोपड़पट्टी जल जाएगी। अगर इसके अंदर बंदा होगा तो भाई नॉक फिनिश भी हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो ये बंदा खड़ा है इस झोपड़पट्टी के अंदर एंड इसके ऊपर आग लगी है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो कैसे ऑटोमेटिक डैमेज पड़ रहा है एंड डैमेज पड़ते पड़ते भाई दस सेकंड तक यहाँ पर आप रहोगे ना तो भाई डायरेक्ट किल हो जाओगे। एंड गेम के अंदर भाई काफी सारी लोकेशन पर आपको ऐसी पेटियां भी मिल जाएगी, ठीक है, जिसे आप खोलकर हाँ भाई अच्छी खासी लूट प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर अच्छी खासी लूट भी मिल जाती है। एंड साथ ही आपको इस मैप के अंदर जगह जगह पर रोप वेज मिलेंगे, ठीक है, जहां पर भाई आप लटक के एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन पर जा सकते हो, ठीक है। मतलब आप लटक कर जाना हो तो जा सकते हो, यहाँ पर एक पहाड़ी से लेकर दूसरी पहाड़ी तक होता है, वहां से आप लटक कर जा सकते हो। अगर कोई बंदा सामने से लटक कर आ रहा है तो भाई यहाँ पर तुम इस रोप के ऊपर है ना फायर करके उस रोप को मतलब काट भी सकते हो, वो कट जाएगी। एंड आपने सोचा कि भाई गलती कर दिया तो उसे वापस जोड़ भी सकते हो, ठीक है। तो ये सारे फीचर्स हैं भाई यहाँ पर। एंड बात करें भाई nusa map में सब में बढ़िया लोकेशन कौन सी है तो वो आप यहाँ पर देख सकते हो, वो है टेलपेक टाउन। यहाँ पर आप जाओगे ना तो यहाँ पर आपको बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स देखने को मिल जाएगी। एंड खास बात तो ये है कि भाई इस बिल्डिंग के अंदर सीढ़ियां तो मिलती है, लेकिन भाई साथ में एलिवेटर बोले तो लिफ्ट भी मिलती है। हाँ भाई, और वो लिफ्ट के अंदर देखो यार सबसे पहले बैठो, ठीक है। बैठने के बाद यहाँ पर सिलेक्ट फ्लोर मारकर सेवंथ फ्लोर को सिलेक्ट कर लेना। आप जैसे ही जाओगे ना तो यहाँ पर आपको ऊपर है ना दो गार्ड्स मिलते हैं, बॉट के जैसे गार्ड्स होते हैं, उनको आपको मारने पर भाई वहां पर लेवल थ्री की लूट मिलती है। हाँ भाई उनकी पेटियां से आप लेवल थ्री की लूट उठा पाओगे। एंड हाँ इनको मारने पर किल नहीं मिलता, ठीक है, क्योंकि भाई एक, एक गार्ड टाइप के होते हैं, ये कोई मतलब बॉट्स वगैरह नहीं है, ये गार्ड के टाइप होते हैं, इनको मारने पर किल नहीं मिलता, लेकिन लूट बहुत बढ़िया मिलती है। और nusa map की बहुत सारी लोकेशन पर आपको इस टाइप के स्विमिंग पूल भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। और ये नॉर्मल स्विमिंग पूल नहीं है भाई, अगर तुम इसके अंदर जाओगे ना, मतलब यहाँ पर पानी के अंदर रुकोगे ना, तो आपके यहाँ पर हेल्थ ऑटोमेटिक बढ़ेगी। पर हाँ, आपके यहाँ पर मेन एचपी नहीं बढ़ेगी, जो आप पेन किलर या फिर एनर्जी ड्रिंक पीने पर एक ऊपर की तरफ एक आती है ना, मतलब छोटी सी बूस्ट वाली एचपी, तो वो यहाँ पर बढ़ेगी। और फिर यहाँ पर भाई एक नई गन को भी ऐड कर दिया गया है, शॉर्ट गन को, ठीक है, जिसका नाम है M S two thousand. And भाई इसका डैमेज वगैरह भी बहुत ही ज्यादा है। यहाँ पर बंदा भाई एक गोली में, ठीक है, एग्जैक्ट एक गोली में नॉक हो जाएगा। वो डिपेंड करता है कि हाँ आपने बॉडी मारा या फिर हेड मारा, लेकिन हाँ ज्यादा से ज्यादा भाई एक बुलेट के अंदर बंदा फिक्स नॉक हो ही जाएगा। और इस मैप के अंदर जितने भी ब्रिजेस है ना, आप उनको बिल्कुल इजीली क्लाइंब कर सकते हो। हाँ भाई यहाँ पर बस आपको ऐसे ऊपर चढ़ते जाना है एंड बूम भाई तुम बिल्कुल इजीली ऊपर चढ़ पाओगे, ठीक है, यहाँ पर कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। स्पेशली ये मैप के अंदर आपको एक नई व्हीकल देखने को मिल जाएगी जिसका नाम है निम्बल, ठीक है, आप इसे एटीवी भी बुला सकते हो। एंड इसकी हाई स्पीड होने वाली है 111, जो कि भाई इस मैप के हिसाब से काफी ज्यादा तेज है। एंड भाई ये गाड़ी को तुम यहाँ पर पहाड़ों पर चढ़ाओ, मतलब फुल ऑफ रोड ऑफ रोड वैसा टाइप का सिचुएशन है भाई, पहाड़ों पर चलाओ, कहीं गड्ढे हैं उसमें घुसाओ वगैरह, भाई ये बिल्कुल निकल जाएगी। एंड ये गाड़ी टू सीटर है। एंड यहाँ पर देख सकते हो ये लोकेशन है फ्लेम विलेज करके, ठीक है। और यहाँ पर भाई सारे आपको हट्स देखने को मिल जाएंगे। अगर आप यहाँ पर मतलब बहुत सारे बंदे आते हैं भाई यहाँ पर भी, अगर आप यहाँ पर जाओगे ना तो ज्यादा देर भाई इन हट्स के अंदर मत रुकना, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में बताया था ना कि एक नई क्रॉसबो ऐड हो गई है जिसके थ्रू आप हट्स को जला सकते हो। तो भाई यही लोकेशन है, यहीं पर आपको वो हट्स देखने को मिल जाते हैं। अगर आप ज्यादा देर तक घर के अंदर कैंप वगैरह करोगे ना तो भाई कोई भी तीर से मारकर आपको जला देगा, ठीक है। तो फटाफट से लूटना, बंदों को मारना, फिनिश करना, फुल बूम बाम करना। अब भाई nusa map का मैं आपको एक राज बताता हूँ जो कि आपको शायद ही पता होगा। हाँ भाई nusa map के अंदर एक है भाई छुपी हुई, मतलब छुपी हुई गुफा है, या फिर तुम उसको बंकर बोल सकते हो, ठीक है। ये आपको देखने को मिल जाएगी बुलन बे करके, ठीक है। यहाँ पर एक कोने में लोकेशन होती है। देखो भाई ये सिंपल सा घर दिख रहा है, लेकिन भाई इसके अंदर इतनी बड़ी यहाँ पर गुफा है ना। देखो सबसे पहले अंदर आओ, ये नीचे जो सीढ़ियां जा रही है ना वहां पर जाओ, ठीक है। मैं जैसे जैसे जा रहा हूँ वहां पर जाना, यहाँ पर आपको एक डोर मिलेगा, इसे ओपन करना, ठीक है, अंदर जाना। और यहाँ पर भाई तुम देखकर शौक हो गए, इतनी बड़ी गुफा है ना, अनलिमिटेड आपको यहाँ पर लूट मिलेगी। देखो बुक्स यहाँ पर रखे भाई, इसे ओपन करना, देख रहे हो कितना ज्यादा यहाँ पर सीक्रेटली इसको बनाया गया है। यहाँ पर देखो आपको यहाँ पर थोड़ी बहुत लूट मिलती है, साइंस सेंटर के टाइप का ये होता है, ठीक है। यहाँ से पहले तो एक गन उठा लेना, ठीक है, एक गन उठा ली, वापस से जाना इसके पास, ठीक है। अब यहाँ पर राइट मोड़ना और स्ट्रेट तरफ स्ट्रेट जाना, ठीक है। वहां पर आपको एक लकड़ी का डोर दिख रहा है ना सामने की तरफ, तो आपको इस डोर को फोड़ना है। अब फोड़ने के बाद भाई यहाँ पर देख लो, ये देखो जैसे ही फोड़ा, ये देख लो भाई साहब इतनी बड़ी गुफा है ना यहाँ पर। और भाई ये छोटी दिख रही है तुम्हें, अभी आगे भी बहुत बड़ी है। मतलब यहाँ पर भाई तुमको अनलिमिटेड लूट मिल जाएगी, सारे के सारे भाई तुम टीममेट्स वगैरह भर भर के लूट उठा सकते हो। ये देख लो भाई कुछ मिलिट्री बेस के टाइप का यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। एंड यहाँ पर देखो भाई कितनी प्यारी लोकेशन है यहाँ पर सामने की साइड, ये देखना पानी है, पानी मतलब यहाँ पर देखते हो तो बोट लेकर तुम यहाँ से डायरेक्ट भी निकल सकते हो। भाई इतनी कूल लोकेशन है ना यार, देख लो भाई यहाँ पर भाई आपको भर भर के लूट भी मिल जाएगी। तो भाई इसी बात में वीडियो को लाइक तो बनता है, ठीक है, ये प्लेस के लिए। एंड आप सोच रहे हो कि भाई ये इतना ही है क्या लोकेशन? भाई अभी इतना नहीं है, अभी बहुत बड़ी है। अब देखो मैं सामने के साइड जाकर आपको दिखाता हूँ, ठीक है। वहां पर सामने के टाइप आपको एक वेयर हाउस के टाइप दिख रहा है ना, उसके अंदर देख लेना भाई, वो तो छोटा है लेकिन उसके साइड में भी एक बड़ी गुफा आपको देखने को मिल जाएगी। हाँ भाई बहुत ही बड़ी है यार, बहुत बड़ा बंकर है भाई ये। यहाँ पर देख लो, ये आ गया मैं यहाँ पर, ये देख सकते हो यहाँ पर छोटा सा वेयर हाउस टाइप का होगा, ठीक है। लेकिन इसके यहाँ पर जरा देखना, ये देखो भाई एकदम बड़ी गुफा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। बहुत बड़ी मतलब बहुत लंबी भी है, तो भाई यहाँ पर भर भर के आप मजे कर सकते हो, पूरा सेफ प्लेस भी है भाई एक टाइप से। एंड लास्ट जोन यहाँ पर गिर गया ना तो, तो भाई बहुत ही मजे आने वाले हैं यहाँ पर। ये देख लो इतना बड़ा लोकेशन, मतलब इतनी बड़ी प्लेस है ना, यहाँ से तुम डायरेक्ट बाहर भी जा सकते हो। और ये देखो मैप में हम बुलन बे से बुलन बे में एंटर किए थे और देख लो भाई कितने दूर हम आकर निकले, ठीक है। तो इतना बड़ा डिस्टेंस है ना, इसके नीचे यहाँ पर बंकर होने वाली है, तो भाई यहाँ पर जरूर आना एक बार। तो इसके बाद और एक मैं आपको सीक्रेट लोकेशन बताता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो क्रिस्टल बे करके, ठीक है। मैप के इस कोने में आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ से भाई आपको आगे जाना है, ठीक है, सीढ़ियाँ चढ़ते हुए जाना है बस। ये देखो ये भी सीढ़ी चढ़ दी और यहाँ पर आपको एक पेटी मिलती है, ठीक है। पेटी को खोलना, यहाँ पर तीन चार पेटियां मिल जाएंगे, ठीक है। कोई भी खोल लेना, उसके अंदर से आपको एक चाबी मिलती है, तो आपको यहाँ पर लगाना इस डोर पे, ये डोर हो जाएगा ओपन एंड आप इसके बैक साइड में जा सकते हो भाई यहाँ से। हाँ ये गुफा चढ़ के जाना पॉसिबल नहीं है क्योंकि भाई बहुत बड़ी गुफा है। एंड यहाँ से भाई तुम खोल के यहाँ पर भी अंदर कुछ पेटियाँ वगैरह मिलती हैं, यहाँ से लूट कर सकते हो, कैंप करके बैठ सकते हो। एंड इसके पीछे भी भाई बहुत प्यारी लोकेशन है भाई, ये देख लो। यहाँ से भाई तुम गुफा के ऊपर से नहीं जा सकते, बस यहीं से जा सकते हो। और देख लो भाई कितनी मस्त यहाँ पर लोकेशन देखने को मिल रही है। तो हाँ भाई इसको भी इसको भी जरूर से एक्सप्लोर करना, ठीक है। And finally at the end यहाँ पर तुम देख सकते हो भाई एक प्यारी आपको एक प्यारा आइलैंड देखने को मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पर भाई आपको इसके अंदर दो घर मिलेंगे एंड एक झरना टाइप का यहाँ पर फाउंट भी मिलता है बीच में। तो यहाँ से तुम ब्रिज से ऊपर, मतलब छोटी सी ब्रिज होती है उसके ऊपर से होकर तुम यहाँ पर आ सकते हैं। भाई बहुत ही एक चिल टाइप का एरिया है भाई यहाँ पर, ठीक है। एंड काफी ज्यादा प्यारी लोकेशन भी है। तो यार गाइस यही सब कुछ था जो जो मैंने आपको बताया ना, यही भाई बहुत सारी चीजें इसके अंदर मैंने कवर कर दी है। बाकी इस वीडियो का क्रेडिट जाता है हमारे I N D अखिल भाई को, ठीक है। तो भाई यहाँ पर गेम प्ले क्रेडिट वगैरह सब उनको जाता है, तो उनके भी चैनल को जाकर जरूर से मतलब जरूर से चेकआउट करना। डिस्क्रिप्शन में आपको उनके चैनल का लिंक मिल जाएगा। चलो चलो यार, बाकी मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care. And हाँ भाई वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, हाँ ये तुम भूल रहे हो, जल्दी से कर दो।